हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। I hope आप सब स्वस्थ होंगे। आज अपनी वीडियो में लेकर फिर से हाजिर हूँ एक प्यारी सी laddu gopal की ड्रेस, जो कि मैं छोटे laddu gopal के लिए ड्रेस बनाने जा रही हूँ। घर पर पड़े सामान से आप laddu gopal की ड्रेस बना सकते हैं। तो मैं मेरे पास यहाँ पर कुछ सामान पड़ा हुआ है, उसकी उससे मैं आज laddu gopal की जन्माष्टमी की ड्रेस बनाने वाली हूँ। बहुत ही सुंदर बनकर तैयार होगी ये। तो I hope आपको ये पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही बेल आइकन ऑल पर सेट कर लें ताकि मेरी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब के नोटिफिकेशन बॉक्स में आ जाएँ। चलिए तो देरी ना करते हुए अपनी जो ड्रेस है वो तैयार करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिया है कपड़ा। आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, कॉटन का कपड़ा, नेट का कपड़ा, कोई भी कपड़ा आप ले सकते हैं। और मैंने यहाँ पर लिए हैं, मेरे पास इस तरह के फ्लावर पड़े हुए हैं तो मैं इनका यूज़ करूँगी। और थोड़ी सी लेस मेरे पास ये वाली पड़ी हुई थी तो मैं इसका यूज़ भी करूँगी। ये देखिए, आप इसकी जगह मोती वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास मोती हैं तो इसकी जगह आप मोती भी लगा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हम लेंगे ये कपड़ा। तो यहाँ पर मैंने जो कपड़े का पीस लिया हुआ है उसकी लंबाई चौड़ाई मैं आपको बता दूँ कितनी है। ये लगभग है सिक्स एंड हाफ, साढ़े छः इंच की, दोनों साइड से ये साढ़े छः साढ़े छः इंच है। आप छः इंच भी ले सकते हैं। आ, जो हमारा जो laddu gopal का जो घेरा होता है आ, उसको हम कितना भी बड़ा बना सकते हैं। छोटे laddu gopal का आप चाहें तो छोटा भी बना सकते हैं, आप चाहें उसको बड़ा भी बना सकते हैं, लेकिन जो कमर का साइज़ है वो छोटा ही रहता है। तो देखिए यहाँ पर हमने दो पीसेस लिए हैं इस तरीके के। आप लाइन के कपड़े से भी इसे बना सकते हैं। देखिए इस तरह से दो पीस लिए हैं, उसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे। बहुत ही आसान है इस पोशाक को बनाना, घर पर आप आसानी से बना सकते हैं laddu gopal की पोशाक। तो मेरी वीडियोज़ में आपको बहुत सारी पोशाक मिलेंगी, नेट्स की पोशाक भी मिलेंगी और आप ribbon की भी बहुत सारी पोशाक आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो विज़िट ज़रूर कीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में मैं सभी पोशाकों का लिंक भी दे दूँगी, अब वहाँ जाकर भी आप देख सकते हैं। देखिए इस तरह से हमने दोनों तरफ से इसको ऐसे फोल्ड कर लिया है। एक बार हमने ऐसे किया है, देखिए दोबारा से एक बार हमने इसको इस तरीके से फोल्ड किया, उसके बाद फिर हमने इसको इस तरीके से फोल्ड किया। और जो ये वाला हिस्सा है हमारा, इसको हम यहाँ रखेंगे, यहाँ पर हम कमर का नाप लेंगे। तो छोटे laddu gopal एक से लेकर सॉरी ज़ीरो से लेकर दो नंबर के laddu gopal के लिए हम यहाँ पर आधा इंच मार्क करेंगे। आधा इंच मार्क करेंगे यहाँ पर इससे इस तरह से। फिर यहाँ से हम नापेंगे इस कोने से लेकर और यहाँ तक हम आधा इंच नापेंगे। थोड़ा सा आगे रखेंगे अपने जो इंच टेप को और यहाँ पर मार्क कर देंगे। फिर थोड़ा सा इसको मोड़ देंगे और फिर से मार्क करेंगे और फिर थोड़ा सा और मोड़ देंगे। लास्ट में हम यहाँ मार्क करेंगे और ये जितने भी निशान हमने बनाए हैं इनको आपस में मैच कर देंगे।
इस तरह से मैच करने के बाद इसको हम कट कर देंगे। निशान लगाना ही बहुत आसान है, आप एक बार ट्राई करेंगे तो आसानी से आप कट कर पाएंगे। तो इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है। उसके बाद देखिए इसको इस तरह से रखेंगे। बाकी जो हमारा पार्ट है, देखिए यहाँ जो जितना हम हिस्सा हमारा इस साइड का होता है हम वहाँ पर निशान लगाते हैं। यहाँ पर हमने मार्क किया। उसके बाद हमने फिर से अपना जो इंच टेप है उसको रखा और मार्क किया। जहाँ तक भी हमारा मार्क आ रहा है वहाँ तक हम इसको मार्क कर लेंगे। पूरा थ्री इंच हमारा नहीं आ रहा है, उससे दो पॉइंट कम आ रहा है, तो उसको हम ऐसे ही लगा लेंगे। अब देखिए ये जो मार्क है इनको हम इस तरह से पेंसिल से मैच कर लेंगे। इस तरह से जो जो मार्क है उसे मैच कर लेंगे और इस तरह से हम पकड़ लेंगे इसको, और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे इस तरह से। ये हमारा कपड़ा कट हो गया है। अब देखिए हम इसको इस तरह से खोल लेंगे। ये हमारा कपड़ा कट हो गया। अगर आपको लग रहा है कि इसका राउंड सही नहीं आया तो आप फिर से कट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए थोड़ा सा कट और मुझे करना होगा, यहाँ से मुझे थोड़ा सा कट करना है, जो हमारा कम कपड़ा कट हुआ है यहाँ से, तो ये हमारा कट हो गया। तो अब हमारा बिल्कुल राउंड सर्कल आ गया है। अब देखिए इसको हम इस तरह से खोलेंगे और ये वाला पार्ट भी हम खोल देंगे इस तरह से। अब देखिए अब क्या करना है, हम इसमें स्टिचिंग करेंगे। किस तरीके से स्टिचिंग करेंगे, यहाँ से हम स्टिच करना शुरू करेंगे। देखिए यहाँ से स्टिच करना शुरू करेंगे और यहाँ से लास्ट तक लाएंगे, यहाँ तक। थोड़ा सा थोड़ी सी जो निशान है वो हमने इस जो जगह है वो छोड़ देना है। जब देखिए मार्क करके मैं बता देती हूँ, थोड़ा सा हिस्सा हमने छोड़ देना है बीच में, यहाँ से लेकर यहाँ वापस चले जाएंगे। थोड़ा सा इसमें गैप रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। और फिर उसके बाद फिर हमने थोड़ा सा इस साइड में जो हमें जो ये वाला हिस्सा है उसको स्टिच नहीं करना है, सिर्फ यहाँ तक स्टिच करके छोड़ देना है। ये वाला एरिया हमें खुला रखना है, ये ओपन रखना है हमें। तो हम स्टिच कर लेते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक। देखिए इस तरह से स्टिचिंग करनी है। मैंने अदर कलर से स्टिचिंग की है ताकि आपको मैं दिखा सकूं और स्टिचिंग साफ दिखाई दे, इसलिए आ, अगर आप बना रहे हैं तो सेम कलर का धागा यूज़ करें, ठीक है। उसके बाद देखिए इसको बीच वाले हिस्से को हमने कट कर देना है।
इस तरह से। देखिए इस तरह से कट करने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। हमने यहाँ पर बुकरम वगैरह यूज़ नहीं की है। बिना बुकरम के भी आप घर में अच्छी पोशाक बना सकते हैं, सुंदर पोशाक बना सकते हैं, वो मैं इस वीडियो में आपको सिखा रही हूँ। और इसको हम सीधा कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसको सीधा कर लिया है। अब हम यहाँ पर इसको, अगर आप सुई धागा यूज़ कर रहे हैं तो आपको स्टिचिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सिलाई मशीन यूज़ कर कर रहे हैं तो आप यहाँ पर किनारे किनारे आप इसी कलर के धागे से एक बार स्टिचिंग यहाँ तक कर लें। देखिए इस तरह से इसको स्टिच कर लेना है। अब देखिए अब हम यहाँ पर इसमें नेफा लगाएंगे। तो नेफे के लिए यहाँ पर हम और भी पट्टी काटेंगे। ये जो कपड़ा है इस तरह से इसको रखेंगे और इस तरह से लगभग डेढ़ इंच की पट्टी हम काट लेंगे। आप सवा इंच की भी काट सकते हैं, वन पॉइंट टू फाइव की, और एक डेढ़ इंच की भी काट सकते हैं। डेढ़ इंच कटिंग करने से आप अच्छे से इसको फोल्ड कर पाएंगे। तो देखिए इस तरह से पट्टी कट कर लेंगे, साइड का हिस्सा हम निकाल देंगे। उसके बाद इसको देखिए किस तरह से रखना है। ये हमारा सीधा साइड है, ये ये हमारा उल्टा साइड है। तो उल्टी साइड से हम इस पट्टी को थोड़ा सा फोल्ड करेंगे इस तरह से, और इस किनारे किनारे पर थोड़ा सा थोड़ा सा खींचते हुए इसको हल्का सा खिंचाव देना है और लास्ट तक सिल लेंगे। लास्ट में भी इस तरीके से ही आप इसको फोल्ड कर लें। देखिए इस तरीके से ये नज़र आएगी। इसको हम सीधी साइड में ले जाएंगे ऐसे और इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। सीधी साइड में हम फोल्ड कर देंगे। और अब यहाँ पे हम साथ के साथ डोरी लगाएंगे। तो डोरी आप चाहे तो मार्केट की लगा सकते हैं और आप चाहे तो घर में बनाकर भी लगा सकते हैं। इसी कपड़े को मैंने लिया है डोरी बनाने के लिए और लगभग है इसका साइज़ एक इंच। और इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे, पतला पतला फोल्ड करना है इस तरीके इस तरह से फोल्ड करेंगे और लास्ट तक इसको स्टिच कर लेंगे। देखिए इस तरह से डोरी हमने स्टिच कर ली है। उसके बाद देखिए इसको किस तरह से रखना है, इस तरह से हम इसको रखेंगे और इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे थोड़ा सा और एक बार और फोल्ड करेंगे। और जहाँ पर हमारी सिलाई हो रखी है वहीं पर हमने इसको स्टिच करना है। आप ध्यान दीजिएगा जो सिलाई है वो हमारी इस डोरी के ऊपर ना आए, इस तरह से आपको स्टिच करना है। देखिए ये हमारी स्टिचिंग हो गई है, नेफा हमने रख लिया है और अगर आपके दो नंबर के laddu gopal है तो इस तरीके से आएगा, और उससे छोटे हैं तो आप इस तरह से इसको टाइट करेंगे तो छोटे वाले laddu gopal के ज़ीरो साइज़ के कमर में भी ये आसानी से आ जाएगा। तो इसको हम इस तरह से साइड में रख देंगे। अब देखिए जो हमने ये जो हमारे पास फ्लावर पैच बचे हुए हैं इनका यूज़ हम करेंगे। तो इनको इनका यूज़ करने के लिए देखिए यहाँ पर हम इनको या तो आप फैब्रिक ग्लू ले सकते हैं या फिर आप सिलाई मशीन से ही इनको इस तरह से स्टिच कर सकते हैं। यहाँ से स्टार्टिंग कीजिए स्टिचिंग और इसी किनारे किनारे पर इनको आप थोड़ी थोड़ी दूरी पर आप इनको स्टिच कर दें इस तरह से। जितने भी फ्लावर आपके इसमें आते हैं वो आप इसमें लगा दें। अगर आपके पास फैब्रिक ग्लू नहीं है तो आप सिलाई मशीन से यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर एंड कर देंगे। सिलाई मशीन से भी आप इनको सिल सकते हैं, ये बिल्कुल भी बेकार नहीं लगेंगे, बहुत ही अच्छे लगेंगे। सिलाई मशीन से ये हाफ हिस्सा इनका जो है यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच हो जाएगा और ये यहीं पर फिक्स हो जाएंगे। इस तरीके से भी आप इसको स्टिच कर सकते हैं। अगर आपके पास सिलाई मशीन नहीं है तो सुई धागे से भी आप इसको सिल सकते हैं। तो इस तरीके से आप इनको स्टिच कर लें और साथ में उसके बाद अगर आपके पास ग्लू है, फैब्रिक हो या ग्लू गन हो, तो उससे आप इनको यहाँ पे स्टिच सॉरी चिपका दें, स्टिक कर दें। अगर आपके पास ग्लू गन नहीं है तो आप मोती का यूज़ कर सकते हैं। आप मोती भी सुई धागे से यहाँ पर अटैच कर सकते हैं इस तरह से। तो इस तरह से हमारी जो जो पोशाक है बहुत ही आसान तरीके से हम घर में रेडी कर सकते हैं। तो आइए अब इनकी बनाते हैं हम चोली। देखिए यहाँ पर मैंने स्टिचिंग कर दी है, स्टिचिंग करने से बिल्कुल फिक्स हो गए हैं और इनको मैं ग्लू कर दूँगी। ग्लू से मैंने फैब्रिक ग्लू यहाँ पर यूज़ किया है। देखिए फैब्रिक ग्लू मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ और इनको हम स्टिक कर देंगे फैब्रिक ग्लू से। थोड़ा सा फैब्रिक ग्लू यहाँ पर लगाइए, आसानी से ये स्टिक हो जाएंगे। डायरेक्शन आप देख लें आपको किस तरह से रखना है। अगर आप मोती यूज़ कर रहे हैं तो साथ के साथ आप इसको इन दोनों को और मोती को दोनों को साथ में स्टिच कर सकते हैं। अगर आप मोती यूज़ कर रहे हैं तो मैंने इनको आपके सामने स्टिक करके दिखाया है कि मैं किस तरह से इनको स्टिक कर रही हूँ।
जो भी आपके घर में बची हुई चीज़ है उसी से भी आप पोशाक बना सकते हैं इस तरह से। तो ये जब तक ड्राई हो रहा है हम बनाते हैं चोली। तो चोली के लिए देखिए मैंने यहाँ पर मेरे पास छोटा सा ribbon पीस पड़ा हुआ था, तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ चोली जो मेरे दो इंच के नंबर laddu gopal के लिए आ, आ, चोली बनेगी। इसमें से अगर आपके laddu gopal थोड़े से बड़े हैं तो चोली को दो इंच डेढ़ दो इंच आप और बड़ा कर लें। तो इससे मैं नैफी चोली उनकी बनाऊंगी कि ज़ीरो, शायद वो ज़ीरो नंबर के laddu gopal हैं, दो दो इंच के laddu gopal ज़ीरो नंबर के laddu gopal हैं, तो उनको मैं इस तरह से चोली पहनाऊंगी। तो ये चोली हमने यहाँ पर लगभग डेढ़ इंच हम यहाँ पर इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक स्टिच कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा ही हमने इसको दबाना है इस तरह से, थोड़ा थोड़ा हम इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको स्टिच कर लेंगे। देखिए इस तरह से स्टिच कर लेना है। आप चाहे इस पट्टी को भी आप इस कपड़े से बना सकते हैं जिससे हमने ये पोशाक बनाई है, इस कपड़े से ही आप इस पट्टी को बना सकते हैं। और यहाँ पर भी आप इसी पट्टी को लगा सकते हैं, जिस तरीके से हमने ये पट्टी बनाई थी इस तरीके से हम यहाँ पर पट्टी लगा देंगे। मेरे पास यहाँ पर थोड़ा सा ribbon बचा हुआ है, मैं उस ribbon को लगाऊंगी। इस तरह का ribbon मेरे पास बचा हुआ है तो मैं इस ribbon को यहाँ पर अटैच कर दूँगी। यहाँ पर डबल सिलाई लगाकर इसको यहाँ अटैच कर देंगे और इसको यहाँ से कट कर देंगे। तो ये हमारे laddu gopal की बन जाएगी चोली। तो ये रेडी हो गई हमारी है चोली। आ, मैंने इसके इंचेस नहीं बताए थे, तो ये साढ़े सात इंच की चोली है। मैंने अभी आप, आपको इस तरह से नाप के इसको बताया है। तो ये साढ़े सात इंच की चोली है। तो साढ़े सात इंच की ज़ीरो से लेकर एक नंबर के laddu gopal को आ जाएगी आराम से। दो नंबर के laddu gopal को भी ट्राई कर सकते हैं, अगर नहीं आती है तो आप यहाँ से कट करके थोड़ी सी लंबी इसमें चोली आप ले सकते हैं। एक इंच आप लंबी ले लें जिससे वो दो नंबर के laddu gopal को भी आ जाएगी। तो ज़ीरो से दो नंबर के laddu gopal के लिए ये होगी चोली। अब हम मुकुट बनाएंगे। मुकुट देखिए मैं यहाँ बहुत ही छोटे से ribbon से बनाने वाली हूँ। तीन नंबर तीन इंच का ये ribbon है और यहाँ पर हम इसको इस तरह से यहाँ पर इस तरह से हम यहाँ पर stiching कर लेंगे या फिर हाथ से टाँका लगा लेंगे। और ये जो अंगूठा है इसमें हम इसको फिक्स कर लेंगे, क्योंकि ज़ीरो नंबर के laddu gopal यानी दो इंच के laddu gopal को ये आराम से इस तरह से फिक्स हो जाएगी, तो उनके फेस में आराम से आएगी। मैं उनको पिना के भी लास्ट में आपको वीडियो में दिखा दूंगी। तो यहाँ पर हम स्टिच कर लेंगे और उसके बाद देखिए स्टिच करने के बाद मेरे पास एक और ये पीस बचा हुआ है, तो इसको भी मैं इसमें यहाँ पर इसको स्टिक कर देंगे, यहाँ पर ग्लू कर देंगे। देखिए इस तरह से, या फिर आप अपने laddu gopal के सिर पे इसको फिक्स करके भी आप इस तरह से इसका नाप ले सकते हैं इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पर अपने laddu gopal का नाप ले लिया है और इसको हम यहाँ से स्टिच कर देंगे। तो मैं आपके सामने स्टिच करके दिखा रही हूँ किस तरह से स्टिच करना है।
और जब हम यहाँ पर कैप में stiching करते हैं तो उसके बाद हमने पर्ल या फिर नग ज़रूर लगा देने हैं, जिससे जो हमारी stiching है वो नज़र नहीं आएगी, वो ग्लू में छुप जाएगी। जो भी चीज़ हम यहाँ पर लगाएंगे उसमें वो छिप जाएगी। तो ये हो गया हमारा stiching complete. Back side में ले जाकर हम इसको नॉट लगा देंगे और धागा कट कर देंगे। अब देखिए, अब हम यहाँ पर इसको इस को ग्लू कर देंगे। आप चाहें मोती भी ग्लू कर सकते हैं, तब भी, भी ये छिप जाएगा एरिया। इस तरह से जितना भी एरिया आपका आ रहा है इसके अंदर, इस तरह से इसको ग्लू कर दें। ये देखिए, अब हम इसको laddu gopal को पहना के दिखाते हैं। तो देखिए देखिए मैं ज़्यादातर नेफी ड्रेस बनाती हूँ इस तरह से, तो laddu gopal को अलग से नेफी पहनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छा तरीका है ये laddu gopal को नेफी पहनाने का। इसमें चोली विद नेफी दोनों ही ऐड होती हैं। देखिए कितनी सुंदर ड्रेस आप घर में पड़े सामान से बना सकते हैं। इस तरह से आप इनको बांध दीजिए बैक साइड में ले जाकर। और उसके बाद ये ड्रेस आप चाहे इस तरीके से पहनाएं या फिर पीछे की साइड ले जाकर आप अपने अकॉर्डिंग इसे पहना सकते हैं। ये देखिए, ये ज़ीरो साइज़ को भी आ गई है आराम से। ये देखिए, इस तरह से आप इनको खड़ा भी रख सकते हैं ड्रेस को। और ऊपर से हम पहनाएंगे मुकुट। अभी ये थोड़ा सा ड्राई नहीं हुआ है क्योंकि ये फैब्रिक ग्लू है, थोड़ा टाइम लेता है ड्राई होने में। और ये हमारी हो गई laddu gopal की कैप रेडी। इस तरह से। I hope आपको ये ड्रेस पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें मेरी सभी वीडियोज़ के लिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप स्वस्थ रहें, खुश रहें और मेरे चैनल पर बने रहें। Bye bye.